हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं हूँ प्रत्याशा मिश्रा और मैं लेकर आती हूँ आरो यारो मेंस हिंदी के सीरियल वाइस वीडियोज और होती हूँ रूबरू आपसे सिर्फ यह हैं स्टेडी फॉर्ड सिवल सेर्विसेस पर आज लेकर आई हूँ मैं विलोम शब्दा वलि करना होगा हमारे टेलीग्राम ग्रूप जो कि इसकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी तो अब हम बात करते हैं सेक्शन बी की जिसमें पहला क्वेश्चन जो आता है वह विलोम से आता है दूसरा आता है वरतनी से और तीसरा क्वेश्चन जो आत आतने पढ़ चुके हैं लगबग कि आपने सभी पढ़ा हुआ है प्री में इससे रिलेटेट सारे क्वेश्चन आते हैं साथ नंबर का ये भी वैकल्पिक प्रश्णी ही है ये आधे गंटे का पेपर होता है साथ नंबर का और इस पेपर का नाम है सामाने शब्द ग्याने वियाकरड वस्तुनिष्ट तो शुरू करते हैं हम विलोम से इसमें 5 क्वेश्चन होते हैं 12-12 नंबर के ये हो गई बेसिक जानकारी आपके लिए तो हमाश शुरू करते हैं विलोम से कि विलोम होता क्या है विलोम जो है वो किसी शब्द का विपरीत या उल्टा अर्थ द जाती है दूसरा अर्थ निर्धारण में इस्से कि आपको मदत मिलती है कोई शब्स लिखा है कोई वा की लिखाया तुनसे आपको अरध हुसके निर्धारित करने में आपको साहथा मिलती है भशाई शक्ति बढ़ती है और शब्द भंडार बढ़ता है इसका आपकी vocabulary strong हो जाती है जिससे कि आप में confidence आता है अपनी बात को प्रेशित करने का विपरितार्थक शब्द के लिए आवश्यक शर्त जो है बनाने के इसमें जो बनते हैं विपरितार्थक शब्द उसके लिए सबसे जादा आवश्यक शब्द जो शर्त होती है वो यह होती है कि अगर कोई मूल शब्द अगर संग्या का है तो उसका विलोम संग्या पद ही होगा मूल सब्द अगर सर्वनाम से है तो संग्या पद जो होगा विलोम पत जो होगा, वो सर्वनाम होगा, विशेशड के लिए, विशेशड पत, क्रिया के लिए, क्रिया पत, क्रिया विशेशड के लिए, क्रिया विशेशड पत, तत्सम शब्द है अगर, तो उसका तत्सम शब्द में ही उसका विलोम बनेगा, तत्भाव के लिए तत्भ तुसमें का विलोम नाम से भी जाना जाता है इसके समयत्य ये दौ तरीकें से इनका निरधारण होता है 현재 पहला होता है निर्मित जिसमेंगी बनाय जाता है विलोम आपका कोई मूल शब्द कुछ होता है उसमें आप कुछ उपसर्ग या कोई प्रत्य ऐट करके आप विलोम का निर्धारण करते हैं विलोम बनाते हैं जो कि उनसे निर्मित हो वही निर्मित शब्द है सामान, यानि ये स्वतंत्रपद होते हैं, ये गठन और रूप के आधार पर होते हैं, जैसे दिन, रात, सुबह, शाम, ठीक है, इस तरीके से जो बनते हैं, काला सफेद, इस तरीके से जो भी बनते हैं, ये हो जाते हैं सामान या स्वतंत्रपद, इनके द्वारा बनाये चलिए तो आब हम शुरू कर लेते हैं उपसर्ग द्वारा निर्मित विलोम जिनकों कि निर्मित विलोम के अंतरगात है तो उपसर्ग में जो सामने जो हमें द्रिश्ट में जो हमारे पढ़ते हैं वो है आउपसर्ग से बनने वाले जैसे कि ज्यानी अज्यानी गे अगे न् हमें नयाए में नयाए हो गया गोशित में जब उपसर्ग लग गया है लगता है कि ये इसका ठीक इतные कि अंद्धानि की चीज की जानकारे रखता है उसको ग्यानी कहते हैं और अग्यानी का मतलब मूर्क जिसके पास किसी भी विशे की कोई जानकारी ना हो उसको अग्यानी कहेंगे, इसी तरीके से गे अगे न्याय औन्याय घोषित अगोषित निद्रा अनिद्रा तो ये एक उदाहरण के तौर पे मैंने दिया है कि आउपसर्ग से जो विलोम निर्मित होते हैं, वो किस तरीके से होते हैं, किस तरीके से बनाये जाते हैं, इसमें कुल मूल शब्द के आगे आउपसर्ग का प्रियोग होता है, इसे तरीके से अनुपसर्ग से निर्मित होते है जैसे उचित का अनुचित तो उचित शब्ध है इसके आगे अन प्रत्य लगा दिया गया है उ और अन इसका जब आप संधी विच्छेत करते हैं आप संस्कृत जिन लोग का बैग्राउंड में संस्कृत रहा होगा उन्हें ज्यादा समझ में आएगा अनधन उचित से मिल करके ये बनता है तो ये अनुचित हो जाता है ये आधा न और उचित का उ मिल करके न पर छोटा उ की मात्रा हो जाती हो और यह अनुचित हो जाता है अनुचित उत्पादक अर्थ अनर्थ ठीक है तो ये हो गया आपका धात से जो अन धात उपसर्ग में लगा करके जो प् से आप उपसर्ख से अगर आद्यान से देखें तो इस थरीके के जो शब हम आधार शब्द कहते हैं और उसमें कुछ जोड़ करके जैसे माली जापका कू है तो कू उपसर्ग जो है ये कब लगा जब किसी मूल शब्द के आगे सू लगा मतलब सू लगा या जिसका की पॉजिटिव अर्थ में जिसके की प्रयोग में पहले किया गया अगर किसी शब्द के दो पक्ष हो सकते हैं ठीक है कि माली जे आवसर शब्द है तो आवसर कैसे कैसे हो सकते हैं आवसर दो तरीके के हो सकते हैं अच्छा आवसर और बुरा आवसर ठीक है तो अगर आपको अच्छे आवसर की प्राप्त होती तो आप उसको क्या कहते हैं कुवसर, और अगर कोई बुरा झावसर है, तो उसके लिए कुवसर शब्द का प्रयोग, इसी तरह सनमार्गी, सनमार्गी में क्या है? मार्गी इसका मूल शब्द है, मार्गी मतलब मार्ग पड़ चलने वाले को कहते हैं, मारगी जो राही होते हैं उनको मारगी कहते है इसमें सन प्रत्य लग गया है उपसर्ग लग गया है आगे तो ये सन मारगी हो गया है इसी तरीके से इसी सनमारगी का opposite यहाँ पर हो गया है कुमारगी ठीक है मतलब खराब रास्ते सनमारगी मतलब सत्य पत पर चलने वाला अच्छे रास्तों पर चलने वाला और कुमारगी का मतलब बुरे बुराई की ओर चलने वाला बुरे रास्तों पर चलने वाला इसी तरीके से ठीक इसी तरीके से बना है आपका सुपरिडाम कुपरिडाम इसमें परिडाम मूल शब्द है जिसके आगे सू लगा है पहले तब जाकर कि यह सुपरिडाम हुआ है तब ही जब इसके आगे कोई एक उपसर्ग द्वारा निर्मित कोई शब्द होता है पहले से और फिर उसमें भी कोई दूसरा उसके उपसर्ग में बदलाव करके जब दूसरा कोई शब्द बनता है उसका विपरीत बनता है तब जा करके वह होता है वह इसका विपरीत बनता है इसके उपसर्ग जो मूल उपसर्ग जो इसमें लगा हुआ है उसमें परिवर्तन करके नी और निर से तो दोशी निरदोश भय निरभय धनी निरधन डर निडर तो इस तरीके से नी या निर जो उपसर्ग लगता है उससे निर में था है ये शब्द इसे तरीके से कितने तरी विलोम शब्द ये उनका यहां पर जिक्र किया गया है कुल मिला करके, अपसर्क से, अपसे, कु से, जिनके की प्रयोक से, जिनके करके आपको विलोम शब्द देखने को मिलते हैं, या निश से, इसी तरह निह निश और निश से, स्वार्थ निह स्वार्थ, संदेह निह संद इसमें कलंक, निश कलंक, कंटक, निश कंटक, पाप, निश पाप, काम, निश काम, जिसमें निशेध, नी का मतलब होता है, निशेध करना, अगर वो किसी चीज का निशेध कर रहा है, मना ही है, जिस चीज में वहाँ पर इस शब्द का प्रियोग होता है, तो आप देखेंग से तो उसके लिए आगे ने शब्द का प्रयोग हो गया है, संदेह से मना किया जा रहा है, संदेह होना, संदेह मत करो, आप कहते हैं, संदेह है, संदेह मत करो या संदेह नहीं होना चाहिए, तो ने संदेह, वहाँ पर संदेह रहित, जिस चीज में किसी चीज को बिल्कुल अ आवशक्ता नहीं है इतने ज़्यादा डिटेल में चुकि क्योंकि इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछता है सिधे-सिधे पांच शब्द ये अच्छे शब्दे देते हैं जिनको कि आपको दो-दो नंबर का जिसमें कि आपको ये विलोम लिखने होते हैं सिर्फ मैं यहां आकार, निराकार, सार्थक, निरर्थक, अपराध, निरपराध राग इसी तरीके से वी उपसर्ग है इसका प्रियोक करके बनेगा राग, विराग, ध्रिष्ट, विनम्र, क्रय, विक्रय, उन्मुक, विमुक प्रति उपसर्ग लगा करके बनता है आगमन प्रत्यागमन वाद प्रतिवाद घाद प्रतिघाद पक्ष प्रतिपक्ष इसीत प्रकार बे उपसर्ग लगा करके रोजगार बे रोजगार सहारा बे सहारा सुरीला बे सुरीला दुर उपसर्ग लगा करके सुबोध दुरबोध सजजन दुरजन सवभाग्य दुरभाग्य दुष लगा करके सतकार्म दुषकर्म सचरित दुषचरित सुकर दुषकर वैसे तो यह optional है इसमें option देख करके हम लोगों को समझ में आ जाता है कि क्या सही इसका विलोम हो सकता है ऐसा इसली होता है क्योंकि आप द्यानिक जीवन में उनका प्रियोग करते हैं और कहीं न कहीं आपके IQ में ये चीज बैठी होती है कि हमें किस तरीके से ये क्या हो सकता है ये क्या होना चाहिए लेकिन आपको बिसिकली उसका थियोरी नहीं पता होती कि क्यों इस तरीके से ये निर्मित हो गया तो आपको उस थियोरी में बहुत जादा द्यान देने की आवर्शक्ता भी नहीं है ये कुछ महतुपूर है जिनको कि मैंने इसमें लाने का प्रियास किया है जितने भी मैंने उदाहरण लिये हैं उनको उपसर्ग में परिवर्टन करके तीसरा जो बनता है विलूम उपसर्ग में परिवर्टन करके बनता है जैसे कि ये आदान है तो उपसर्ग में परिवर्टन कर दिया गया है और बन गया है ये प्रदान सुलम का दुरलव, सयोग का व्योग, आतिवरिष्टि की अनावरिष्टि, अनुकूल का प्रतिकूल, उपकार का आपकार और अंतरद्वंद का बहिरद्वंद, आयात का निर्यात, अलपग्य का बहुग्य, सरस का नीरस इस तरीके से जो भी बनते हैं, इसमें सब में उपसर्ग में इनके परिवर्तन हो जाता है, परिवर्तन करके बनाए गए होते हैं, इस तरीके से प्रत्य द्वारा निर्मित होते हैं, जिसमें कि जैसे नर है, नर का नारी, तो इसमें प्रत्य जुड़ गया है, बेटा का युग में प्रयोग होने वाले शब्द जैसे कि अपने पराये जिसमें कि एक जो होता है वो मूल शब्द होता है और दूसरा उसका वेपरितार्थक होता है ठीकि अपने पराये जीवन, मरण, वाद, विवाद, प्रश्न, उत्तर, इधार, उधार, आना, जाना ये सारे जो उधारण है ये सभी युग में प्रयोग होने वाले शब्दों के हैं कभी कभी पक्षों के विविधता के कारण एक शब्द के एक से अधिक विलोम हो सकते है ठीक है जैसे कि राजा, रानी तो ये लिंग की दृष्टी से राजा का एक विलोम, रानी हो सकता है ठीक है एसी तरीके से अगर धनवान और निर्धन या आर्थिक उसकी दृष्टि से देखें तो राजा का रंग को हो जाएगा ठीक है कभी कभी क्या होते हैं कि एक शब्द के दो अर्थ होते हैं तो इस सह प्रियोजन के अधार पर कभी कभी विलोम एक से अधिक होते हैं तो ऐसे में क्या होता है कि जैसे काला जिनके साथ जिन शब्दों का प्रियोग हो रहा है वो किस तरीके से हैं इसको सह प्रियोजन कहते हैं तो काला आदमी गोरा आदमी काला कपड़ा सफेद कपड़ा मतलब कि काला जो है यहाँ पर रंग है लेकिन यह डिपेंड करता है कि यह किस चीज के प्रयोजन में प्रयोग किया जा रहा है अगर ये काला है अगर ये काला आदमी के प्रियोजन में प्रियोग किया जा रहा है काले शब्द का तब फिर ये इसका विपरीत क्या होगा गोरा होगा और अगर काले शब्द का प्रियोग यहां कपड़ा के प्रियोजन से किया जा रहा है, तो फिर इसका विलोम सफेद होगा, ठीक है, तो कुछ इस तरीके के भी शब्द होते हैं, कभी-कभी एक शब्द के दो अर्थ होते हैं, तब दोनों अर्थों के आधार पर अलग-अलग विलोम होते हैं, जैसे कि उत्तर, उत्तर एक शब्द है, ठीक है, तो इसके दो अर्थ हो सकते हैं, दिशा के अर्थ में भी इसका उत्तर, उत्तर शब्द का एक अर्थ दिशा के अर्थ में हो सकता है, तो जब हम दिशा के अर्थ में इसका प्रियोग करते हैं, तब इसका वेपरीत क्या हो जाता है दक्षिड और जब हम इसका प्रयोग प्रश्णोत्तर के उसमें करते हैं ता फिर इसका वेपरीत हो जाता है प्रश्ण नवा पॉइंट है हर शब्द का विलोम नहीं हो सकता जैसे की मेज मतलब कुछ कुछ exceptions होते हैं इसमें जैसे कि मेज, मेज का कोई विलोम नहीं होता, बाल का विलोम नहीं है, टोपी नहीं है, घास का कोई विलोम नहीं है, इस तरह से तमाम सारे शब्द आपको अपने आसपास देखने को मिलेंगे, जिनका की कोई विलोम नहीं होता, तो विलोम में कुछ बहुत खास बात नहीं है बस यही इतनी चीजें हैं विलोम कुल मिलाके उल्टा होता है और कुछ विशेश प्रत्य होते हैं और कुछ विशेश उपसर्ग होते हैं जिनके की माध्यम से जिनकों की जोड करके या फिर उनमें बदलाओ करके हम विलोम शब्दों का निर्माड क ही है फिलाल आज मैंने आरो कहीं लिया है कि जितने पेपर मुझे आरो के मिल पाएं हैं प्री और मिंस चुकि imagem innerhalb पूच similar कि और यह आप भी जानते है विलोम होते हैं तो कि जो पूचे जाते हैं प्रशन इस तरीके के विलोम से संबंधित पूछे हुए हैं तो UPRO ARO प्री का है ये 2016 का जो की परिक्षा कैंसल हो गई थी ठीक है तो ये है 2016 का इसमें पहला है सुलब का विपरितार्थक तो सुलब का होता है क्या दुरलब ठीक है ये आप से भी जानते हैं कि सुलब का होगा दुरलब यहाँ पर दुर प्रत्य लगा हुआ है इसमें इसका दुष्प्राप्य नहीं होगा दुष्प्राप्य और ओप्राप्य ठीक है ये दोनों प्राप्य के हैं विलोम हैं प्राप्य के अलब्द का जो विलोम होता है भो होता है लब्द ठीक है, तो सुलभ का जो सब से नजदीकि होगा वो है दुरलब इसी तरह दिरगायू का जो है विलोम चार इसका option दिया है चिरायू अलपायू नश्वर क्षडिक तो इसका जो है अलपायू होगा दिरगायू का चिरायू जो है ये दिरगायू का समानार्थी है क्षडिक का जो है इसका होता है शाश्वत और नश्वर का हो श्योर कीजिए कि आपने जो question जो answer आपने टिक किया है अगर आप उसके लिए sure है तो अच्छी बात है लेकिन आप बाकी तीन options जो होते हैं उनमें उनको किन आधार पे रखा गया है और उनका क्या earth होता है वो किस चीज से related है इन सभी बातों को भी अगर आप पढ़ते हैं त लगता है आप जरा सभी अगर कहीं भूल बटक रहे हैं तो आपको बाकी answers जो की जिसमें कि आप confused होते हैं बार-बार उनमें confused नहीं होंगे इसलिए जब भी आप अपने पुराने papers का analysis कीजिए तो प्लीज उसमें ये चीज का ध्यान रखी कि आपको चारो options के details आपको पता होनी चाहिए कि सही उत्तर के अलावा सही उत्तर है तो क्यों है वह और उसके अलावा कि बाकी जो तीन options हैं वो कहां से लिए गया है और किस चीज से संबंधित हैं ठीके चलिए व्यश्टि का विलोम हम देखते हैं व्यश्टि का है विलोम समश्टि होता है समास का विलोम ह होता है व्यास समवेत का मतलब होता है इकठा या एकत्र किया हुआ तो इसका एकल होना चाहिए विलों इसलिए क्योंकि आपने समवेत गान सुना होगा समवेत गान का मतलब होता है ग्रूप सॉंग ठीक है इसी तरह से फिर वह एकल गान होता है समवेत गान और एकल गान हुए है यह सबका औरिजिन एक ही है तो यह हो गया इसका एकल होना चाहिए और समस्त का और समस्त होता है ठीक है उप में उप में का विलोम जो है वो होता है अनुप में इसका उप में का विलोम अनुपम भी हो सकता है तो यह थोड़ा सा डाउटफुल है यहां पर अनुप म सबसे ज़्यादा चुकि उपमे शब्द है तो रचना के आधार पर अनुपमे सबसे ज़्यादा नजदीकी होगा लेकिन तो इसका एक विलोम अनुपम भी हो सकता है अतुलनिय का होता है तुलनिय अनुपमित का होता है उपमित ठीक है भुगोल का विलोम जो होता है वो प्रतियोगी का होता है प्रतियोगी यहां पर होगा सर्वता उप्योक्त क्योंकि अगर देखा जाए तो फिर यह प्रतियोगी ही होगा इसका प्रतिद्वंदी प्रतिरोधी यह इसका कोई अर्थ नहीं वो होता है आपर सहयोगी का प्रतिद्वंदी भी नहीं होगा प्रतिर वर्णुकूल होता है थीक है तो यह दोनों भी हैं सहयोगी के फ्रतिद्वंदी और प्रतिरोधी ढी हो सकते हैं लेकिन अगर उपयुक्तिता की तुछ सरवाधिक उपयुक्त कहा है तो सरवाधिक उपयुक्त में वो प्रतियोगी होगा कर На सुछ जोड का विलोम जो होता है वो घटाव होता है तृष्णा का विलोम वितृष्णा है निस्प्रिह का इस्प्रिह है संतुष्टि का असंतुष्टि वित्रेप्त का त्रेप्त निशिद्ध का विलोम जो है वह है विहित निशिद्ध का मतलब होता है कि मना किया हुआ विहित का मतलब है कि आदेश के अनुसार जाने ही होगे ले के जाने ही होगे ठीक है निशिद्ध का मतलब है कि आदेश के अनुसार मना किया हुआ कि किसी चीज के मना करने का आदेश और विहित का मतलब है कि आदेश के अनुसार ले जाने लायक है ये चीज़ें कि आप लेके जा सकते हैं कर सकते हैं अपने में अनुग्रही हैं ये चीज़ें इसका अर्थ ये होता है निश्चित का होता है अनिश्चित हो गया उचित का अनुचित और निर्मित का अनिर्मित होता है विलूम जोगते हैं UPRO ARO P2014 का पेपर इसमें जो सबसे पहला question है जंगम का विलोम जो होगा वो इस्थावर होगा क्योंकि यहां पे अगम और अगम और दुरगम ठीक है इन दोनों का विलोम जो होगा वो सुगम होगा ठीक है इस्थावर जो है जंगम का होगा और चंचल का गंभीर होगा या शान्थ होगा दो इसके विलोम हो सकते हैं तो जंगम का जो है वो स्थावर इसलिए होगा क्योंकि जंगम का मतलब होता है कि जीवन जिन में जीवन पाये जाता है वो जंगम होते हैं तो स्थावर का मतलब होता है जड़ इसकी जगह पे जड़ भ या जड़, चेतन, विसी तरह जंगम और स्थावर, जंगम का मतलब होता है जो चीज़ें गतिमान हो, चलाइमान हो, प्राणवान हो, और स्थावर का मतलब होता है निर्जियू, स्रिष्टी, स्रिष्टी का विलोम होगा, प्रलय, स्रिष्टी का मतलब होता है निर्माड करन है इच्छा बहुत अधिक चाहा हुआ या अत्यधिक इच्छित वस्त चीज जो होती है उसको कहते है इपसित इसका अभीपसित जो है वो इसी का समानार्थी है और इसका शुद्ध जो विलोम होगा वो है अनीपसित परोपसित और सुनीपसित यह कोई शब्द नहीं है फिल मतलब होता है अलगाओ इसका विलोम हो गया विराठ का अर्थ है विराठ का होगा शोद्र विराठ का मतलब बहुत बड़ा व्रिहत भी इसका वही अर्थ है व्रिहत भी वही है छोटा पन का मतलब बड़ा पन छोटा पन जो है वो नेचर विराठ जो है यह व्यक्तित्व है और छोटा पन जो है यह नेचर है ठीक है यह personality से related है और यह nature से related है इसलिए यह सब थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी से अर्थ के अमतर चैंवड तक आप इसका शुद्ध मूल इसक बूड़ी यह पूच रहा है की इसका विलोम क्या होगा उसका अर्थ आपको जानन ना बहुत आवर्शक हैसुद आ है यह तरीके से कहां पर पिर आप उसके विलोम बहुत आरहां से पता कर सकते हैं कि क्या है इस्प्रिष्य का है अस्प्रिष्य, अस्प्रिष्य का मतलब होता है छूने योग, अस्प्रिष्य का मतलब होता है अचूत या जो छूने योग ये ना हो, तो अस्प्रिष्य से ये गलत है, ये तीनों जो हैं लिखे हुए हैं, अस्प्रिष्य, अप्रिष्य से लिखा है, अस्प्रिश्य और अश्प्रिश्य तो ये तीनों जो है वरतनी की दृष्टी से अशुद्ध है और अस्प्रिश्य ये सही है तो इस्प्रिश्य का जो है वो अस्प्रिश्य होगा ठीक है अग्य क्या होता है विज्य विलोम और विज्य और या प्रग्य एक ही शब्द है द गुरुत्व लगुता का विलोम होता है गुरुता और लगुतम का गुरुतम ठीक है तो यह है इसका और इसी तरीके से आगे देखते हम कि बहीरंग बहीरंग का जो है दिया हुए है उसकी चार ओप्शन्स हैं वो सरवांग, अंतरंग, चतुरंग और अभ्याग्य तो बहीरंग का होगा अंतरंग, बहीरंग का जो अर्थ होता है वो होता है बाहर का जो रंग होता है वो और अंतरंग का मतलब आंतरिक जो भी हैं वो चीज़ें अंतरंग कहलाती है दस्वा है ग्रस् इसी चीज में जकड़े हुए होना और मुक्त का मतलब होता है मुक्त होना ठीक है तो अगला जो है यह है पेपर यूपी आरो एरो मेंस 2014 का जो आया था वो आप देखते हैं मेंस में किस तरीके के प्रशनाते हैं क्या है इसमें मुझे बहुत ज्यादा अंतर नहीं दिखा प् प्रशनाते हैं मुझे बहुतने से आपका ये प्रशन पक्का हो जाएगा तो चलिए देख लेते हैं इसमें पहला प्रशन है आहूत इसका होता है अनाहूत ठीक है अब मैंने डिस्क्रिप्शन करके मैंने इसका बता दिया है और आप खुद से एक बार देखेगा कि क्या होता है और उसके क्यों ये विलोम हैं बाकी तीनों ठीक है जहां नहीं समझ में आएगा आप वहां पर कमेंट वॉक्स में बिल्कुल आप अपने डाउट्स लिखेगा उनका समाधान करने का मैं पूरा प्रयास करूंगी अथ का विलोम है एति और वादी का प्रतिवादी अवर का प्रवर जटिल का सरल विलोम की दृष्ट से एक युगम अशुद्ध है इस चीज़ को बहुत ध्यान रखीगा कि प्रशन को कम से कम दो बार पढ़िएगा एक युगम अशुद्ध है तो आयात निर्यात ये शुद्ध है दृष्य अदृष्य ये भी सही है प्रत्यक्ष परोक्ष ये भी सही है आमिश सामिश ये जो है इसका सही option होगा क्योंकि पूछा है अशुद्ध तो आमिश और सामिश जो है ये दोनों समानार्थी सब्द है इनका जो विलोम होता है वो होता है निरामिश ठीक है अगर इसका विलोम होता तो आमिश का लिखा ह होता निरामिश ठीक है और आमिश या सामिश दोनों है दोनों का विलोम एक ही होता है निरामिश ठीक है अब अगला जो है पेपर वो है यूपी आरो ए आरो प्री 2013 का चलिए इसको देख लेते हैं इसमें पहला जो है यह है प्रत्यक्ष ठीक है तो प्रत्यक्ष का जो है विल परे हो तो वह परोक्ष हो जाएगा सामान्य शब्द का विलोम तो सामान्य का जो ऑप्शन दिये वो है श्रेष्ठ सरवाग्य साधाराण विशिष्ट तो इसका अर्थ होगा विशिष्ट सारी विलोम जो होगा विशिष्ट तो सामान्य जो है इसका वैसे तो होता है असामा सामान्य लेकिन यहां पर च्पी सांवा नहीं दिया है तो सामानी का विशिष्ट इसके विकल्प के अनुसार अगर देखा जाए तो इसका विलोम जो होगा वो होगा विशिष्ट तो और श्रेश्ट का जो वो है अधाम, सरवग्य का मतलब होता है, सब कुछ जानने वाला, तो इसका अग्य होता है विलोम, और साधारण का विलोम, और साधारण होता है, ठीक है, तो ये हो गया आपका सामाने का, इसी तरीके से आते हैं देखते हैं अगला, अगला है अमर, तो अमर का मतलब होता है, जो कभी ना मरे, तो इसका विलोम जो होगा, वो होगा मर्ति, मतलब कि जो मरण शील है, जो की मर सकता है, वो होगा इसका मर्ति, और मृतक का जो विलोम होगा, वो होगा जीवित, ठीक है, और मृत्य का विलोम होगा जीवन, और मरण का विलोम होगा जन्म, ठीक, इसी तरीके अगला question देखते हैं, उपकार, तो उपकार का है, ये है अपकार, इसका जो शुद्ध विलोम होगा, वो है अपकार, तो उपकार का मतलब होता है भलाई करना, ठीक है, और अपकार का अर्थ होता है, किसी का अनिष्ट करना, क्षाती पर पहुचाना, या किसी से दुर्वेभ पहार करना, नाश करना, हान करना, ये सारी चीजें होती है, तो विकार का जो अर्थ होता है, वो होता है खराबी, तो इसका जो विलोम होगा, वो होगा अविकार, ठीक है, या विकारी, अविकारी, ठीक है, इसी तरीके से तिरसकार, जो शब्द है, इसका होगा अपमान, या अनादर. तो इसका आर्थ होता है तिरसकार का मतलब होता है अपमान या अनादर. तो इसका जो विलोम होगा वो होगा सत्कार. ठीक, तो यह हो गई. यह हो गया हमारा question number 4. पाचवा question जो है इसका वो है तिमिर. ठीक है तो तिमिर शब्द का विलोम जो होगा वो होगा आलोक ठीक है तिमिर का विलोम हो गया आलोक इसमें जो अगले options है वो है किरण, रंगीन और रंगीन ठीक है तो किरण का जो अर्थ होता है वो होता है रश्मी या प्रकाश रेखा ठीक है तो इसका होगा किरण का तम ठ दूसरे के विलोम है, यहां पर हो गया उक्त, उक्त का होगा अनुक्त, उक्त का मतलब होता है उपर कहा हुआ, मने कहा हुआ, आपने उपर्युक्त पढ़ते हैं तो उसमें उप लगता है, तब वो उप और उक्त से मिल करके उपर्युक्त बन जाता है, तो उक्त का मतलब होत कहा हुआ अनुक्त का मतलब होता है कि जो कहा न गया हो ठीक है उपयुक्त अगला शब्द है तो उपयुक्त का मतलब होता है जो ठीक है ठीक है उसका और तो इसका विलोम होगा अनुपयुक्त ठीक है और उपरयुक्त उपरयुक्त जो होता है इसका मतलब होता है उपर कहा तो उक्त का जो सही विलोम है वो है अनुक्त निर्दय निर्दय का विलोम जो होगा वो होगा सदय निर्दय शब्द का अर्थ होता है कि जिसमें दया ना हो ठीक है तो इसका विलोम हो गया आपका सदय मतलब कि जो दया भाव से युक्त हो तो बाकी के options भी देख लें छड़ी देख लेते हैं इसमें सहरिदे का विलोम होता है कुमलचित या दयालू होता है ठीक है और सहय का आर्थ होता है कि सहन करने वाला सहन करने योग है तो इसका होगा असहय और सभय का जो होगा वो होगा निर्भय, ठीक है ये भय के विलूम है, भय में ही सभय लगा दिया है, तो भय से युक्त और निर्भय मतलब भय से युक्त ना हो, उन्मीलन, उन्मीलन जो होता है, इसका अर्थ होता है खिलना या खुलना, जिसे आख का खुलना और जो होता है उसको कहते है उनमीलन या खिलना फूलों का खिलने को भी उनमीलन कहते है तो यह होता है उनमीलन तो इसका जो होगा निमीलन होगा ठीक है तो विलोम उनमीलन निमीलन का मतलब होता है बंद होना या आख की पलकों जो होते है पलक उनको गिरना या जपकने को जो है वो कहते है निमीलन, तो उनमीलन का विलोम होगा निमीलन ठीक है और ये जो बाकी के जो तीन शब्द हैं इसमें अनुमीलन आउमीलन और मीलन ये कोई भी प्रमाडिक शब्द नहीं है ठीक है, इस तरीके के कोई शब्द नहीं होते हैं, ये बेकार के शब्द है चलिए यह हो गया और आट क्वेश्टन सी यह हो गया नौवा क्वेश्टन है इसका उतकर्ष उतकर्ष का जो है इसका होगा अपकर्ष ठीक है उतकर्ष का अर्थ होता है उपर खेचना उपर की और बढ़ना अपकर्ष का मतलब होगा आवना दिरास या उतार नीचे की और आ ठीक है आकर्ष का मतलब होता है आकर्ष जो शब्दें या पर यह देखे आकर्ष जो शब्द लिखा हुए न इसका अर्थ होता है खीचना या खीचाओ और इसका विलोम होता है विकर्ष ठीक, आविर्भाव, अगला जो प्रेशन है वो है आविर्भाव, तो आविर्भाव का मतलब क्या होता है, प्रकट होना, तो इसका विलोम हो जाएगा तिरो भाव, ठीक, और तिरो भाव का मतलब होता है, अद्रिश्य हो जाना, या आपकी आख से हट जाना, आपकी नजर से क कर से हट जाना उसको कहते हैं तिरो भाव हो जाना जो की खतम हो जाना धिरे तिरे तो आविरभाव का मतलब हो गया आपका प्रकट होना और तिरो भाका मतलब हो के हे तुम्हें इसको प्रयोग में लाया जाता है यह हो गई चीजें हमारी 10 questions यह हो गए अब हम आते हैं आगले paper पर यह है यूपी आरो ए आरो मेंस 2013 का question paper है यह इसमें जो पूछा गया है वो है question पहला है अंदरमुखी तो अंदरमुखी का होगा बहर मुखी ठीक अंतरमुखी का विलोंग बहर युद्धाल का विलोंग मूख हो तथ is श्रोटलच वच और वक्ता में यह अंतर होता है व Glue दो अलग-अलब चीजे आपका जो बहुत ज्यादा है और मूक का मतलब हो गया जो गुंगा यह कम बोलने वाला यह न बोलने वाला उसको ज़रkovare आपकर्षल विम्नट्र है और चाह ऑए जो आगले शाइत्ग मख श्बत्राश्ण है इनी आपकर्ष विल jadi ठीक है इसके बाद से फिर आकाश, आकाश का विलोम होता है पाताल यह आप जानते ही हैं यह कोई बहुत वैसा question नहीं है इसके बाद से है राजा ठीक है तो राजा का होगा रंक ठीक है यह भी आप जानते हैं कि राजा का जो है वो विलोम होता है रंक लेकिन लिंग के आधार पर अभी मैंने इसके पहले वो किया था, तो यह जो है यह आर्थिक दृष्टी से है रंक, ठीक, राजा का यहाँ पर विलोम, इसका विलोम और क्या किया था, रानी भी हो सकता है, इसका विलोम प्रजा भी हो सकता है, जो कि दोनों इसमें नहीं दिय हुआ है और यहां पर इसका मतलब यह आर्थिक द्रिश्टि के आधार पर अगर देखा जाए तो यह रंग होगा अच्छा एक स्टुडेंट मुझसे प्रश्ण किया था एक बार ऐसे ही मैं पढ़ा रही थी तो उसने मुझसे प्रश्ण पूछा कि यह राजा का विलोम गरीब दरिद्र और भिखारी क्यों नहीं हो सकता तो राजा जो है गरीब का होता है अमीर यह चीज़ आप जानते हैं कि गरीब का मतलब होता है धन से गरीब तो उसका होता है अमीर दरिद्र जो है इसका होगा धनवान ठीक है और भिखारी का होता है दाता विखारी का मतलब होता है भीक मांगने वाला और दाता जो होता है वो दान देने दाता या दानी कुछ भी हो सकता है इसका दोनों हो सकता है ठीक है तो राजा और रंक में स्टेटस की बात यहां पर की जा रही है स्टेटस के अधार पर इसका वो किया जा रहा है इस वज़ा से राजा का कभी भी गरीब नहीं हो सकता विलोम इसका दरिद्र विलोम नहीं हो सकता और भीखारी भी इसका विलोम नहीं हो सकता इसका विलोम सिर्फ और सिर्फ रंक होगा क्योंकि राजा जो है वो एक राजा केवल आर्थिक उससे ही नहीं एक सामाजिक भी स्टेटस है उसका उसके बेस पे वह राजा है और उसी तरीके से रंक राजा के पास सब कुछ है प्रजा भी उसकी है लेकिन रंक के पास कुछ भी नहीं है ठीक रंक जो है वो बिल्कुल मतलब कुछ भी नहों ना जिसके पास उसको कहते हैं रंग बिखारियों के पास तो अब बहुत कुछ है आज कर सगुड़ का होता है निर्गुड़ ठीक है तो निर्गुड़ होता है इसका यह आप जानते ही है सगुड़ का निर्गुड़ आठवा है अप अप शकुन अप शकुन का शकुन होगा स्वाभाविक है इसके बाद से फिर जो अगला पेपर है हमारा ये है UPRO ARO जेनरल पेपर प्री का आया था ये 2010 का पेपर है ये ठीक है इसको भी देखी लेते हैं इसमें जो पहला प्रश्ण है ये है अथ अथ का होता है इती ठीक अथ का हो गया इसका इती और अथ का जो अर्थ होता है वो होता है प्रारंब होना तो इती का अर्थ जो हो गया वो होता है खत्म होना ठीक है फिर इसी तरह समाप्त का जो विलोम है समाप्त का विलोम होगा ये आपका आरंब ठीक और खत्म का विलोम होगा आपका शुरू तो जैसा अर्थ जैसा शब्द का प्रयोग किया गया है उसका विलोम भी वैसा ही होगा ये आपको बताया है पूर्ड का अपूर्ड दूसरा है अभिग्य, अभिग्य का होगा आग्य, कृतग्य का होगा, कृतग्य का मतलब होता है, जो किसी एहसान के प्रति, किसी परोपकार के प्रति, आपके एहसान मंद हो, जो आपका, उसको कहते हैं कृतग्य, कृतग्य का मतलब होता है, जो एहसान फरामोश होते हैं, उ उसक विलोम होता है संकीर्ड जसम्किर्ड का मतलब होता बहुत सक्रा तो विस्तीर इसका होता है मतलब विस्तृत और एकत्र का संकीरड का मतलब संकीरड का विलोम हो गया यहाँ पर आपका विकीरड बाकी सब आप खुद देख लीजेगा इन सब को बाकी सब शब्दों को वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो फिर पाचवा जो है पाचवा प्रशन है अनुरक्ति अनुरक्ति का जो विलोम होता है वो होता है विरक्ति और विराग का विलोम होगा अनुराग तिरोभाव का होगा आविरभाव ठीक है संसक्ति का शब्द कोई कोश में नहीं उपलब्द है फिलहाल संसक्ति शब्द जो है ये कोश में नहीं मिलेगा आपको की संसक्ति क्या शब्द होता है ठीक है आगी हम देखते हैं छटे क्वेश्चन पर आते हैं छटा क्वेश्चन है सापेक्ष सापेक्ष का होता है निरपेक्ष और असापेक्ष कोई कोई विवहारी कोई शब्द नहीं है और फिर अगला है विग्रह का जो होगा वो होगा संधी ठीक और विग्रह का विलोम संधी इसलिए होता है क्योंकि विग्रह का मतलब होता है टूटा हुआ या अलग-अलग तो संधी का मतलब क्या होता है जोड़ना संधी विग्रह मतलब कोई जो शब्द होता है जो जुड़ा हुआ होता है उसका जब हम विग्रह कर देते हैं, अलग-अलग कर देते हैं उनको, उसे को संधी विग्रह हम लोग करते हैं, वही है विग्रह और उसका जो विलोम है, वो है संधी, ठीक, कौन सा तुरुटी पूर्ड है इसमें, तो इसमें तुरुटी पूर्ड है, उन्नत और आवगत, य और इसका सही विलोम है उन्नत और आवगत ये दो अलग अलग शब्द हैं ये कोई विलोम आपस में नहीं है यथार्थ का यथार्थ का होगा आदर्श ठीके साधु का होगा और साधु अगला जो पेपर है ये है हमारा यूपी आरो एरो जनरल पेपर 2010 मेंस का पेपर जो होती है इसको रीजु कहते हैं और जो वक्र होता है वो टेड़ी मेड़ी जो लाइने होती है उनको वक्र रेखाएं कहते हैं आकलन का विकलन संयोग का अव्योग कौन सा तुर्टी पूर्ड है इसमें तो अनुग्रह का आग्रह ये जो है ये तुर्टी पूर्ड है अनंत क सांत जड़ चैतन आक्रिष्ट विक्रिष्ट ये सभी ये तीनों सही है option ठीक पाच्वा question कौन सा तुर्टी-पूर्ड है तुक्षर का आक्षर है सही है समास व्यास सही है अलपायू चिरायू सही है आहार का विहार नी होता निरहार होता है ठीक ये हो गया पाचवा क्रेश्चन अब हम आते हैं छटा क्रेश्चन है इसका कौन सा त्रुटी पूर्ड है तो आमिश सामिश आधार आधे विनत उद्धत विपत्ति संपत्ति ठीक है तो आमिश और सामिश ये दोनों एक ही शब्दें ये ऊपर भी देखिए इसके पहले इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूट किये जाते हैं जो कि आपको आगामी परिक्षाओं के लिए बहुत ज्यादा लाबकारी होते हैं आपके लिए तो आमिश सामिश ये गलत है देखिए बिल्कुल वैसा ही प्रेशन भले ही ना हो लेकिन इसमें ये जो आप्शन दि देखिए इपसित एक शब्द हमने या पर इपसित फिर पढ़ा इपसित का अनिपसित ठीके यह हम यह भी क्वेश्चन उपर पूछ चुका है पढ़ा है अभी हमने धनी का होगा निर्धन स्वजाति का होगा विजाति ठीके और उन्मूलन का होगा रोपड उन्मूलन वो आओ देखिए आप उसमें शब्दों में फेर में मत पढ़ीगा शब्दों के निम्मीलन का जो था वो दूसरा शब्द था यह है उन्मीलन वो उन्मीलन था यह उन्मूलन है उन्मीलन जो शब्द है उन्मूलन जो शब्द है उन्मूलन का मतलब होत होता है उखाड देना ठीक है एक इसी चीज़ को जड़ से कर देना या हटा देना ठीक यह तो इसका जो होता है यह होता है स्माप्ति करना अउनमिलन का होगा है निमीलन देखें याप therapies if you उनमीलन, निमीलन देखते जाएं, कितने सारे प्रश्ण आपके रिपीट हो रहे हैं, अधिकृत का होता है, अनिधिकृत, इसलिए मैंने इन प्रश्णों को हटाया नहीं, यह जैसे जैसे पूछेते वैसे वैसे ही, मैंने भले मुझे दो बार तीन बार लिखना पड़ा, ल फिर हम आते हैं, यूपी, आरो, यहां पर, परिश्रम का होता है, विश्राम, ठीक, यूपी, आरो, ए, आरो, स्पेशल मेंस, 2010, सौम में का होता है, उग्र, सौम में सुभाओ, उग्र, सुभाओ, अनुग्रह का होता है, विग्रह, अनभीग्य का अभीग्य, चिरंतन, चि जो अनंत काल तक से जो चलता चला जाए अनंत काल तक और नश्वर का मतलब होता है जो की शडिक हो जिसका की कोई निर्धारण ना हो जीवन और जीवन और मृत्व का जिसके कोई निर्धारण ना हो ठीक अगला है रास रास का होता है व्रिद्धी रास का मतलब होता है किसी जिसमें घाटा होना या कम होना कोई चीज रास का होगा व्रिद्धी नीका अधिक नीका मतलब कम अधिक का मतलब ज्यादा गुड़ का होता है दोश क पुष्ट का होगा क्षीड पुष्ट का मतलब श्रम मझजबूत आयू चैकल कम जोर ऑद हमारे अब stopping यूपी आरो एरो से रिलेटेड आप तक जितने भी questions हुए है special हुए है paper या general paper हुए है जो भी हुआ है आपका additional और वो पूरा सारे papers आपके pre or mains के मिलाकर कि ये इतने questions थे आपके ये यूपी आरो एरो के थे मैं भी लगी हुई हूई हूँ मैं काम कर रही हूँ इस पर कि PCS mains के जो papers होते हैं उनमें जो भी questions आते हैं मैं उनको भी collect कर रही हूँ अगले वीडियो में मैं उनको समयोजित करने का प्यास करूंगी कि अगले वीडियो में मैं उनको भी उनका भी समयोजन कर पाऊं तक कि आपकी अभ्यास आपका और ज्यादा अच्छे से हो पाए और आपको papers के लिए इधर उदर न भटकना पड़े कि अब पुराने साल का paper पुराने साल का paper आपको सारे paper सारे questions आपको एक ही जगा इसी platform पे मिल जाएंगे सिर्फ आपको करना ये है कि आपको हमारा channel subscribe करना है like करना है और share करना है और अपने सारे doubts comment box में लिग दीजे मैं हू आपको description box में description box में मिल जाएंगी तब तक के लिए be focused and keep studying thank you